Hello everyone, welcome back to our channel Billion Education, where we aim to reach and teach billion population. So guys, आपका स्वागत है अपने ही चैनल billioneducation पे। हाजिर है आपके सामने one shot सीरीज लेके कौन से टॉपिक की, हमारे Geography का चैप्टर नंबर 6। बहुत इजी सा टॉपिक है, लेकिन अच्छे से कर लोगे तो वंस डन ऑलवेज डन, यही सिलसिला होता है हमारे Geography का। तो population is the name of chapter. Start करते हैं दोस्तों। ओके, पहले बात करेंगे हमारे प्यारे देश भारत के बारे में। अब इसमें क्या है दोस्तों, सिर्फ फैक्चुअल डेटा है, डेफिनेशन है, वही देखना है। और यही सेम आप लोग Brazil में भी देखोगे। ओके, सो वहां पे भी कोई आपका इशू नहीं आएगा। एक सेकेंड, ओके चलिए, हाँ सब कुछ बढ़िया है दोस्तों, कंटिन्यू रखते हैं। Next, India's population is around कितना है दोस्तों, देखो ये हम लोग को याद करने लायक है। पहली बात तो दो वन ट्वेंटी वन करोड़, क्योंकि कुछ बच्चे 130 करोड़ 135 लिखते होंगे, लेकिन हम लोग को 2011 का सेंसस यूज करना है। ओके, अब ये हम लोग फर्स्ट चैप्टर में, सेकंड चैप्टर में भी पढ़े थे कि इंडिया क्या है, सेकंड मोस्ट पॉपुलस है, फर्स्ट कौन है, चाइना। ठीक है, अब इतना ज़्यादा पॉपुलेशन, देखो ये क्या होता है, पूरे वर्ल्ड में 100% में से सिर्फ इंडिया का 2.4% है, एग्जैक्टली 2.41% एरिया कवर करता है इंडिया। लेकिन वर्ल्ड की कितनी परसेंट population India में रह रही है, 17.5%। मतलब इतू से जगह में बहुत ज़्यादा लोग रह रहे हैं, ये समझिए। तो इससे हमारी डेंसिटी क्या होती है, देखो डेंसिटी कैसे कैलकुलेट करते हैं दोस्तों, ये 1 किलोमीटर ऐसे आप चले, फिर 1 किलोमीटर, 1 किलोमीटर, तो 1 किलोमीटर का पूरा स्क्वायर बनाने का, इसमें कितने लोग हैं उसको बोलते हैं हम लोग पॉपुलेशन डेंसिटी। इंपॉर्टेंट है कि एक स्क्वायर किलोमीटर में कितने लोग रह रहे हैं। इंडिया में एक किलोमीटर, एक किलोमीटर ऐसे एक स्क्वायर किलोमीटर में टोटल 382 पर्सन रहते हैं। अब 382 क्या हर जगह है? मतलब ऐसे डब्बे हम हर जगह बना दे तो हर जगह सिर्फ 382, 382 मल-, मिलेंगे इंडिया में हर जगह? जी नहीं, कहीं पे ये 900 है किसी डब्बे में, या 9000 ले लीजिए, कहीं पे सेम एरिया में सिर्फ और सिर्फ 20 लोग रह रहे हैं। तो इंडिया का पॉपुलेशन कैसा दोस्तों बोलते हैं हम लोग, अनइवनली डिस्ट्रीब्यूटेड है, मतलब सब जगह सेम नहीं है। आप देखोगे तो हमारे, एक सेकेंड, हाँ, हमारा जो, आ, मुंबई है बहुत पॉपुलेशन है, 2 करोड़ से ज़्यादा लोग रहते हैं। वहीं पे आप चले जाओ लातूर में, आ, ऐसे ही लातूर तो भाई बहुत बड़ा डिस्ट्रिक्ट, लेकिन फिर भी ऐसे जो गांव के इलाके में कहीं चले जाओ तो आप पाओगे कि वहाँ पे पॉपुलेशन कम है। तो पॉपुलेशन सेम नहीं डिस्ट्रीब्यूटेड है, अनइवनली है।
अब फिजियोग्राफी एंड क्लाइमेट, फिजियोग्राफी मतलब वहां पे कैसा माउंट, अ, स्ट्रक्चर है, थ्री डी स्ट्रक्चर ग्राउंड का कैसा है, मतलब क्या माउंटेन्स हैं कि प्लेटूज हैं कि प्लेन्स हैं, ये है। और क्लाइमेट मतलब मौसम कैसा है वहाँ का, इस पे डिपेंड करता है कि लोग कहाँ पे रहेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ड्यू टू फर्टाइल लैंड, देखो फर्टाइल लैंड मतलब क्या होता है दोस्तों, अगर ये सॉइल है, सीड डाल दोगे फट से ग्रो हो जाएगा, ऐसे लैंड को बोलते हैं फर्टाइल लैंड है। प्लेन लैंड तो and availability of water, human settlement have been established in these parts, in many parts of many countries. और हमारे इन these parts of, uh, ये नॉर्दर्न इंडिया के यहाँ पे ये देख रहे हो, यहाँ पे ये जो पूरा आप देख रहे हो, ये जो पूरा जोन देख रहे हो, ये कैसे हैं? देखो यहाँ पे सब जगह तो माउंटेन्स हैं, सब जगह माउंटेन्स है, ये देखो, इसलिए यहाँ पे पॉपुलेशन है। लेकिन ये इलाका कैसा है, यहाँ पे कुछ माउंटेन्स नहीं है, प्लेन्स है, एकदम सपाट है। दूसरा यहाँ पे क्या है, अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर है। क्यों? क्योंकि रिवर गंगा यहाँ से बहती है, गंगोत्री यहाँ से निकलती है, यहीं से जाती है, अपना पानी दे के अगेन बे ऑफ बंगाल में चली जाती हैं। तो दूसरा था अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर, इनके कारण से ज़्यादा से लोग देख रहे हो आप, ये डॉट दिखा रहा है आपको, तो सबसे ज़्यादा लोग हमारे इंडिया में कहाँ पे है पॉपुलेशन वाइज, ये नदर्न प्लेन में ही है, और सेंचुरीज से, आज नहीं बहुत पहले से ही हुए। ड्यू टू फार्मिंग इंडस्ट्रीज, एक second, due to farming industries trade, the proportion of the population got concentrated in few place. इसके अलावा बात करें मुंबई जैसे ल-, जगहों पे क्यों लोग आ गए, यहाँ पे तो थोड़े से आप देखोगे इतना फर्टाइल सॉइल नहीं है ना, फर्टाइल कहाँ पे, यहाँ पे तो यहाँ पे दोस्तों इंडस्ट्रीज हैं और ट्रेड बहुत होता है। वहीं पे हमारा फार्मिंग कहाँ पे होता है, नदर्न प्लेन जैसे इंडिया का हो गया। For example the northern plain, northern plain क्यों? क्योंकि इंडिया के कौन से साइड में ये, ये इंडिया का साउथ है, ये इंडिया का नॉर्थ पार्ट है, इधर ईस्ट है और इधर वेस्ट है। तो ये बीच में जो आप नदर्न साइड देख रहे हो, ये नदर्न प्लेन बोलते हैं इनको। अगेन आप लोग को फिजियोग्राफी चैप्टर में होगा, जरूर होगा, तो नदर्न प्लेन अभी से बता देता हूँ। बहुत ज़्यादा लोग रहे, और दिल्ली, कोलकाता, मुंबई, पुणे, बेंगलुरु, चेन्नई, ये सब पार्ट में क्यों रह गए? क्योंकि यहाँ पे हमारा ट्रेड बहुत होता है और टूरिज्म ले लो और इंडस्ट्रीज हैं, तो इनके वजह से इन जगहों पे हुई। अब उसके उल्टा, in the contrary, mountains, hilly regions, dry desert, dense forest areas, density is sparse. तो क्या-क्या चीजें लिस्ट आउट कर लेते हैं। एक तो पहला हमारा ब्लैक कलर ले लेते हैं, पहले तो हमारे डेजर्ट्स, दूसरा माउंटेन्स, थर्ड इज जो, या तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, हिली रीजन, डेजर्ट हो गए, माउंटेन्स हो गए, हिली रीजन्स हो गए, और साथ ही साथ हमारे कौन से कोस्टल जो रहते हैं कुछ कुछ इलाकों में, यहाँ पे हम लोग को क्या मिलता है, स्पार्स। स्पार्स का मतलब क्या होता है गाइस, हम लोग को मालूम पड़ता है जहाँ पे कम है। देखो यहाँ पे ये देखो स्पार्स है, ये देखो स्पार्स है, बहुत पॉपुलेशन नहीं है, देखो स्पार्स है मतलब दूर दूर है। और दूसरा कौन सा बोला, फॉरेस्ट एरिया में, देखो ये छत्तीसगढ़, ये एमपी का देखो, हाँ यहाँ पे क्या हो रहा है दोस्तों, यहाँ पे हमारे जो है ट्री है बहुत ज़्यादा है, यहाँ पे डेंस फॉरेस्ट है, घुस गए तो यहाँ पे देखो। अब महाराष्ट्र में ही आप लोग देख लो, अगर महाराष्ट्र का तो ये देखो, ये जो कन, जो जोन है, ये गढ़चिरौली और नक्सलाइट है जो जोन है, अगेन फॉरेस्ट बहुत है, तो यहाँ पे हम लोग को क्या मिलेगा, डेंसिटी कैसी मिलेगी, जोर से बोलो, स्पार्स, मतलब दूर दूर लोग मिलेंगे। हो गया पॉइंट। तो पहला रीजन बताना आपको कि क्यों कहीं पे पॉपुलेशन ज़्यादा और कहीं क्यों कहीं पे पॉपुलेशन कम होता है। दूसरा पॉइंट क्या करोगे आप लोग, बता दोगे कि नॉर्दर्न प्लेन में ज़्यादा है क्योंकि वहाँ पे फर्टाइल है, और साथ ही दिल्ली, मुंबई, बेंगलुरु और पुणे में क्या है, ट्रेड और टूरिज्म और इंडस्ट्रीज बहुत है। वहीं पे साथ ही साथ आप देखोगे कुछ जगह हैं जैसे कि डेंस फॉरेस्ट, जहाँ पे जहाँ पे हिली एरिया, माउंटेन्स हो, या तो कहीं पे डेजर्ट हो, या तो कुछ कुछ कोस्टल एरिया जहाँ पे जैसे कि साइक्लोन्स आते हैं, वहाँ पे आप लोगों को स्पार्स डेंसिटी मिलेगी। That's it with the India, we are done with the India. Now move forward, Brazil के बारे में आते हैं। Brazil most populated country in the, ध्यान रखना, साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट। अब वर्ल्ड में तो बहुत कॉन्टिनेंट है, सेवन कॉन्टिनेंट्स है हमारे, लेकिन साउथ अमेरिका जिसमें Argentina, Uruguay, Paraguay, Peru, Chile, Colombia, Suriname, French Guiana, Colombia हो गया, ऐसी जो कंट्रीज है, बोलीविया, ऐसी कंट्रीज हैं। लेकिन सबसे ज्यादा उस कॉन्टिनेंट में पॉपुलेशन किधर है, Brazil में। पूरे वर्ल्ड का नहीं बोला, साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट का, with a population of around कितना है, सिर्फ 19 करोड़। इंडिया का कितना था, 121 करोड़। ये कितना है रैंक में, फिफ्थ। इंडिया कितना था, सेकंड। कंपेयर करके याद रखते रहो, लाल ले लेते हैं। It also the fifth in the world with respect to area. तो देखो वर्ल्ड में पॉपुलेशन वाइज काउंटिंग करें तो पहला चाइना हम लोग बोलते हैं, दूसरा इंडिया, ऐसे करके कैलकुलेट करते रहते हैं ना, तो उसमें ये फिफ्थ नंबर पे आता है। लेकिन एरिया वाइज भी कैलकुलेट करें तो ये कैसा आता है, फिफ्थ ही आता है। Brazil occupies 5.6% ऑफ, इंडिया कितना था, 2.41% एरिया वर्ल्ड का था, और हमारे यहाँ पे 17.5% पॉपुलेशन थी वर्ल्ड की, इनके पास सिर्फ 2.78% ऑफ वर्ल्ड टोटल पॉपुलेशन है। कितने दूर दूर लोग रहते हैं। देयरफॉर द डेंसिटी यहाँ की कितनी है, सिर्फ 23।
एक स्क्वायर किलोमीटर में यहाँ पे सिर्फ 23 लोग रहते हैं। हमारे इंडिया के 1 स्क्वायर किलोमीटर में 382 रहते हैं। देखो गाइस, ये सब रट्टा मारने वाली चीजें ही हैं, लेकिन हम लोग बार-बार पढ़ाते पढ़ाते क्या हो गए, इसको यूज टू हो गए हैं। तो मेक श्योर आप जरूर वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में से शेयर करें, माहौल बना दें, धुआँ धुआँ कर दें। चलिए अब आगे भी इसमें जैसे इंडिया का सेकंड स्लाइड था कि क्यों कहीं पे ज़्यादा है, क्यों कहीं पे कम है, इसका भी देख लेते हैं हम। Majority of Brazilians have concentrated within 300 kilometers of the eastern coastal plain. मतलब मेजॉरिटी, अगर हम लोग बोले 50% से ज़्यादा पॉपुलेशन तो आपको ईस्टर्न कोस्टल प्लेन में ही मिलेगी। देख लीजिए, ये रहा ईस्टर्न कोस्टल प्लेन, देखिए मेजॉरिटी तो यहीं पे है। नाम क्या है इसका? Eastern coastal plain. जुप, I don't know but I am in love with this colour. Okay, therefore agriculture industries have flourished well here. तो लोग रहना शुरू हो गए। तो यहाँ पे दो चीजें बहुत अच्छी हैं, एग्रीकल्चर और दूसरा इंडस्ट्रीज। अब इंडस्ट्रीज बोलोगे सर क्या, देखो यहाँ पे ना ये ब्राजीलियन हाईलैंड का पार्ट है। ब्राजीलियन हाईलैंड में क्या है, आयरन बहुत ज़्यादा है, कोल बहुत ज़्यादा है। अब ये लोग क्या करते हैं, यहाँ से फिश भेजते हैं पूरे वर्ल्ड को, ट्रेड करते हैं। तो हमारी इंडिया में क्या बोल रहे थे, क्लाइमेट बहुत अच्छा था प्लस फिजियोग्राफी प्लेन वाइज थी, इसलिए लोग रह गए। इनका क्या है, लोग यहीं पे रहना, क्योंकि बाकी सब जगह क्या है, यहाँ से रिवर अमेजॉन निकलती है, यहाँ से रिवर अमेजॉन निकलती है, और यहाँ पे इतने ज़्यादा खराब कंडीशन है भाई, दिन भर बारिश होती रहती है, लोग रहना नहीं चाहते। और ये कैसा है, प्लेटू टाइप है, तो बचा कौन सा, प्लेन वाला। तो इनके पास भी प्लेन है, लेकिन अब ये लोग क्या किए भाई, देखो मिल बुला के यही करना है, तो ये लोग एग्रीकल्चर बोले भाई शुरू करते हैं, जितना सॉइल मिल रहा है फर्टिलिटी का। दूसरा ट्रेड करते हैं अपन, फिश भेजते हैं, जो हमारे मिनरल्स हैं दुनिया पूरे वर्ल्ड को भेजते हैं। तो उल्टा लिखेंगे इसमें, इंडिया में क्लाइमेट फिजियोग्राफी अच्छी थी तो लोग वहीं सेटल हुए, इनमें लोग सेटल हुए इसलिए वहां पे वो करना शुरू किए। कोई और ये बात लिखते वक्त ध्यान नहीं कराएगा। नेक्स्ट, हाँ, as a result density of population is found here, यहीं पे रहते हैं। On the contrary, contrary the interior in the Amazon basin is very sparsely populated, unfavourable climate, heavy rainfall, inaccessibility and dense forest. तो क्या क्या लिखना है अमेजॉन बेसिन में अपने को, देखो पॉइंट कर लेते हैं। स्पार्सली स्पार्सली पॉपुलेटेड क्यों है? पहले तो अनफेवरेबल क्लाइमेट है, फेवरेबल मतलब अच्छा नहीं है, ह्यूमंस के रहने के लिए अच्छा है। इंसेक्ट्स बहुत मिलेंगे वहाँ पे। हेवी रेन, वहाँ आप लोग 9th में पढ़े थे, इक्वेटर के पास हमेशा क्या होती है, इतना धूप होता है कि वहाँ पे बादल बन जाते हैं और बादल क्या कर देता है, पूरा पानी पानी। तो वहाँ पे दिन में ही बारिश हो जाती है, दिन भर बारिश। तो हैवी रेनफॉल। इनएक्सेसिबिलिटी मतलब क्या, माउंटेन्स, माउंटेन्स के बीच में से कहीं वैली में से रिवर निकली हुई है, जाने जाने का तरीका नहीं है कि कहीं पे रेलवे बना दे। हमारे जैसे कोंकण में कैसे हमारे इंडिया ने मस्त रेलवे बना दिया, hats off to Konkan railway, इनका नहीं बन पा रहा है। चौथा क्या है, डेंस फॉरेस्ट। तो ये चार चीज़ों के वजह से लोग इंटीरियर में रहते ही नहीं है, यहाँ पे रह ही नहीं रहे हैं। और यहाँ पे भी क्या बोला, ये माउंटेन्स है, ऐसा देखो मत, ये माउंटेन्स है या तो प्लेटूज है, सेंट्रल हाईलैंड, ये सब ध्यान रखना, Brazilian highland. Therefore settlement occur only in few places in the Amazon basis, Amazon basin. तो थोड़ी जगहों पे, क्योंकि देखो अब बोलना कि एकदम नहीं रहते तो गड़बड़ हो जाएगा ना, ट्राइब्स तो रहते हैं ना दोस्तों, थोड़ा सेट सेटलमेंट है। देखो यहाँ पे ये जो आपको डॉट्स दिख रहे हैं ये सब सेटलमेंट ही है ना, थोड़े थोड़े हैं भाई पॉकेट्स में, जिधर थोड़ा सा प्लेन हो, थोड़ा सा मच्छर कम काटे, इंसेक्ट्स कम हो, द-, धूप कम आ, मतलब धूप थोड़ी कम हो, थोड़ी बारिश कम हो, ऐसी जगहों पे वो लोग रह रहे हैं। ओके, एक सेकंड दोस्तों, बैटरी देखो, जिसका डर था वही हो गया। ओके लेट मी चेक, एक one sec, one sec guys, चलो स्टार्ट हो गया। Okay everything is fine now दोस्तों, नहीं तो पूरा कराया कराया लेक्चर खराब हो जाता। Okay next, the central and western part of Brazil is less populated and density of population is the highest in the highland of Brazil is moderate. तो देखो दो चीजें फिर से लिखता हूं दोस्तों, देखो इसको ध्यान से देखना, मजा आए तो लाइक दबाना। देखो सेंट्रल पोर्शन, ये वाले पोर्शन और वेस्टर्न पोर्शन, वेस्टर्न ये पार्ट हो गया, एंड सेंट्रल पोर्शन में अगर बढ़ा लो इसको, यहाँ पे क्या है, पॉपुलेशन स्पार्स है, मतलब कम है। आते हैं हाईलैंड्स में, ये हाईलैंड्स है उसके, ठीक है, ब्राजीलियन हाईलैंड है, ये सब ब्राजीलियन हाईलैंड का ही पार्ट है। तो आप पाओगे यहाँ पे मॉडरेट है, बीच में बहुत कम भी नहीं बहुत ज़्यादा भी नहीं। और आगे आते हैं ईस्टर्न, यहाँ पे तो बहुत डेंस पॉपुलेशन है। That's it for the day. ये हो गया पार्ट हमारा। अब इसके बाद का जो कहानी हमारा बसता है दोस्तों, उसके अंदर आप लोग को क्या देखना है, एक सेकेंड, उसके अंदर आप लोग को ये जो हम लोग बोलते हैं ना, बच्चा अपनी मम्मी से पूछता है मम्मा मम्मा पॉपुलेशन कितना होता है, सेक्स रेशियो क्या होता है, यही सब बचकाना बातें वो एक दूसरे से करेंगे। तो मेक श्योर करें कि आप उसे भी देख लें, आपको एक बार करवा देता हूँ वो भी सारी चीज़ें, एक सेकेंड टाइम दीजिए। ओके, तो आ गए हम लोग। देखिए मैं ही हूँ, पहले वहाँ था अब यहाँ आ चुका हूँ। स्टार्ट करते हैं दोस्तों। अब ये देखिए, पहला आता है पॉपुलेशन कंपोजिशन में सेक्स रेशियो। पॉपुलेशन कंपोजिशन में आप लोग पहला क्या लिखोगे, सेक्स रेशियो क्या है, व्हाट इज सेक्स रेशियो। देखो एक सेकेंड, सेक्स रेशियो क्या होता है। अब व्हाट डज graph शो। अब देखो ये ऊपर वाला किसका है दोस्तों, ये Brazil का है, नीचे वाला किसका है, प्यारे भारत का है। दोनों देख लीजिए, ये देखो ये प्यारे भारत का है और वो Brazil का है। तो आप देखोगे दोस्तों यहाँ पे एक ट्रेंड है, सेक्स रेशियो क्या होता है, पर थाउजेंड मेल पे नंबर ऑफ फीमेल कितनी है। Are you getting this? पर थाउजेंड मेल पे फीमेल कितनी है। आप देखोगे गाइस Brazil में बहुत पहले से, आप सीन देखो यहाँ पे, बहुत पहले से ये लोग हजार के ऊपर ही थे, ये लोग हजार के ऊपर ही चल रहे थे। इवन 61 का एरा देखो, 71 का ईयर देखो, 81, 1991, 2001 में तो एकदम बम्प मार दिया, लड़कियों का पॉपुलेशन बढ़ गया। और 2011 तक देखिए ये 10 साल में बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। ओके, अब वहीं पे आते हैं India का देखो, India का उतना अच्छा नहीं रहेगा, हज़ार लड़क-, लड़कों पे लड़कियां कम है। देखो हमारा हज़ार कहाँ पे बनता है, ये देखो यहाँ पे, लेकिन ऑलरेडी 1961 में थोड़ा देखो 1940 था, फिर एक 71 में और कम हो गया, फिर थोड़ा सा बढ़ा, फिर और कम हो गया, अब उसके बाद बढ़ा, उसके बाद बढ़ा। हम लोग आज कितना बोलते हैं, 942 के नज़दीक है, और कितने मेल पे, हज़ार मेल पे 942 फीमेल है। अब बच्चा देखो स्टूडेंट अपने में पूछ रहे हैं what is sex ratio. Sex ratio means number of females per thousand males कितने होते हैं। अब गाइस देखो ये क्यों graph आपको बता रहा हूँ, ध्यान से सुनना। एग्जाम में आपको graph एनालिसिस आएगा, क्या आएगा, graph एनालिसिस करने को आएगा। अब वहाँ पे आपको वो क्या बोलेंगे, एनालाइज करो कि कौन से ईयर में 940 था। अब 940 दिख रहा है यहाँ पे, 1961 में था। इस तरह से क्वेश्चन आते हैं। अब इस पे लोग टाइम नहीं वे-, आप लोग को देते हैं और सोचते हैं कि इसी तरह से क्वेश्चन बेचारे आप लोग हाँ सॉल्व कर लोगे। इजी क्वेश्चन और इजी मार्क्स मिल रहे हैं तो क्यों छोड़ना।
ठीक है, अब पूछेगा कौन सी कंट्री में 1961 में थाउजेंड से ज़्यादा लड़कियां थी, तो अगेन Brazil आंसर होगा। इंडिया में तो बहुत पहले सालों से ही नाइन थाउजेंड से कम है ना, तो ये पॉइंट हमारा खत्म होता है। ये देखो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो देख लेते हैं, एक सेकेंड आ जाते हैं दोस्तों। Sex ratio of Brazil has been more than thousand, more than one thousand since decades, बहुत सालों से ऐसा ही है। Considering the sex ratio of the Brazil, number of women have considerably increased than men since 2001। 2001 से अचानक से ग्राफ ऐसे ऊपर गया ना, इसलिए वही पे लिखा है Indian men outnumber women, मतलब क्या, नंबर ऑफ मेन ज्यादा है इंडिया में। India we see fluctuation in sex ratio since few decades, कभी बढ़ रहा है कभी घट रहा है, कभी बढ़ रहा है कभी घट रहा है फिर बढ़ रहा है, ऐसा कुछ हो रहा है। There has been a slight increase in the sex ratio after 1991, तो थोड़ा बढ़ा है, बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ा है। ओके, तो ये ग्राफ की एनालिसिस आप लोग की कंप्लीट हो गई। आते हैं अब ये देखो गाइस, Population Composition में पहला था सेक्स रेशियो, अब दूसरा आता है एज एंड सेक्स पिरामिड। ये देखो, ये दिख रहा है पिरामिड के शेप का है, थोड़ा सा कंप्लीट तो नहीं होता लेकिन ऐसे पिरामिड का शेप ही बनता है ना, ये देखो इस तरह से, ठीक है, तो इसलिए पिरामिड बोलते हैं इसको। थोड़ा सा रब कर दें, चलो लिखना शुरू करते हैं। अब यहाँ पे देखो ब्लू में क्या दिखाएगा, इस फिर से ये ग्राफ आप लोग को आएगा और आप लोग लिख नहीं पाओगे तो बहुत दुख होगा दोस्तों। और यहाँ पे रेड में क्या है, फीमेल, तो लेफ्ट हैंड साइड पे क्या बोलेगा क्वेश्चन, लेफ्ट हैंड साइड पे किसको शो किया गया, मेल्स कितने हैं, फीमेल कहाँ पे दिखाया गया, राइट साइड में। अब देखो यहाँ पे ना जीरो शुरू किया है लोग ने, यहाँ पे देखो जीरो से शुरू किया, और यहाँ पे क्या है, ये एज ग्रुप है, मतलब आपको सीधा बोलूँ सबसे ज़्यादा कौन से एज ग्रुप के हैं और ये कौन से साल का है, Brazil का 2016 का है। तो देखो 2016 में ये वाले ग्रुप में कितने पॉपुलर, कितने मतलब सबसे ज़्यादा थे मेल, देखो यहाँ पे सबसे ज़्यादा 25 से 29 के थे 2016 में, क्योंकि इनका बाहर दिख रहा है ना। वहीं पे फीमेल का भी कहाँ पे ज़्यादा दिख रहा है, सेम ईयर में, सेम ईयर में, सेम ईयर मतलब 2016 में ही कितने ज़्यादा मतलब जो लड़कियां थी वो अगर पूरी लड़कियों को मिलाया जाए, बच्चों को भी लड़कियां मिलाई जाए, बूढ़ी औरतें भी मिलाई जाए, सबको मिला जाए फीमेल में, तो सबसे ज़्यादा कौन सी थी, सबसे ज़्यादा जो थी बच्चों वो 25 टू हमारे 29 के एज की थी, सेम लड़कों के जैसा ही। ओके, वहीं पे इंडिया की बात करें तो देखो, आजा भाई, वाह, इंडिया का अब तो पिरामिड सच में पिरामिड लग रहा है दोस्तों। हमारे इंडिया में बताओ 2016 में सबसे ज़्यादा कौन से पॉपुलेशन दिख रहा है? आप लोग को मौका दिया जाता है, सोच के बताइए कौन सी एज ग्रुप के सबसे ज़्यादा हैं 2016 के पॉपुलेशन में, बताइए। अब आप लोग देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे 10 से लेके 14 तक का। मेरा पेन क्यों रुक गया भाई? हाँ, ये देखो, ये वाला पीक सबसे ज़्यादा बाहर निकला है, मतलब 10 से लेके 14 वाले बहुत हैं। लेकिन औरतें कौन सी ज़्यादा हैं? सेम 10 से लेके 14 वाले। What an achievement. अच्छा बताओ, इंडिया में यंग ज़्यादा है कि Brazil में ज़्यादा है? तो आप देखो हमारा जो यंग है इसी को बोलते हैं ना, तो देखो इंडिया में कितना ज़्यादा पॉपुलेशन यंग ही है। ये देखो यंग है, ये सब यंग है, इतने ज़्यादा लोग यंग है इंडिया में। वहीं पे Brazil में देखो इत्तू से, ठीक है। तो इंडिया में यंग पॉपुलेशन इसीलिए बोलते हैं हम लोग। अब देखो age sex pyramid का डेफिनेशन दिया, अब आप लोग को एग्जाम में यही लिखना है। The graph shows age and sex, age भी बताता है यहाँ पे देखो, और सेक्स भी बताता है, मेल फीमेल ये साथ में बताए। It is known as population pyramid, ठीक है। नेक्स्ट, अब देखो यहाँ पे एक क्वेश्चन इन्होंने पूछा है कि बुड्ढे कितने हैं, ये पता चलता है। इंडिया में देख रहे हो ऊपर बुड्ढे एकदम कम है, ये देखो जो ऊपर वाले कितने कम है हमारे इंडिया में, जो ओल्ड एज पॉपुलेशन है कितनी कम है, ये देखो ये जो नाइन्टीज नाइन्टी फोर वाले हैं हमारे इंडिया में बहुत कम है, वहीं पे उसके नीचे वाले भी बहुत कुछ खास नहीं है। तो ओल्ड एज पॉपुलेशन इंडिया में बहुत नहीं है। Brazil का आप देखोगे ना गाइस तो हमसे थोड़ा सा ज़्यादा है, वो भी यंग कंट्री नो डाउट, लेकिन हमसे कंपेरेटिव उनका क्या है, ज़्यादा है। चलो ये भी देख लो, ये देखो यहाँ पे देख रहा है थोड़ा सा इनका चौड़ा मार रहा है, ये देखो, ओके, ये देखो, तो हमारा पतलू सा है। तो यही बोलते हैं कि इंडिया का जो है वो कैसा है, थोड़ा सा मॉडरेट है। Next, considering the age of population is getting slowly older, ध्यान देखो स्लोली ओल्ड हो रहे हैं वो लोग, but India situation is different, हम लोग अभी भी यंग है। Proper proportion of youth in India is very high. यही तो मैंने आपको एनालाइज करके ग्राफ के थ्रू बताया था, कोई बताएगा आप लोग को नो डाउट, और सारी चीज़ें आप रिवाइज करोगे और अच्छे से समझ में आएगा, लेकिन यही क्वेश्चन आप लोग को एग्जाम में पूछा जाएगा और आप लोग को बोलेंगे कि अरे सर ये आंसर कहाँ दिया था, ग्राफ में कैसे पता चल रहा है। अरे बल्ज देखो, बल्ज कहाँ पे मोटा है कहाँ पे पतला है। नेक्स्ट, population growth rate. अब तो एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती है आप लोग को बताना मुझे कि population growth rate क्या होता है। ओके बच्चों, चलो population growth rate एक बार देख लेते हैं सो that कि आप लोग को सारी चीज़ें अच्छे से आ जाए। अब ये मुझे बताना पड़ेगा, आ जाओ। देखो समझो इंडिया के, मैं पॉपुलेशन ही क्योंकि सब लोग नहीं समझते इस चीज़ को, मानता हूँ 1951 में हम लोग थे 100 लोग, ओके। अब हमारे इंडिया में 10 लोग बढ़ गए, तो 10 लोग बढ़े किसमें, 1961 में, तो कितने परसेंट से ग्रोथ दिखा, 10% से। फिर से 10% बढ़ा ग्रोथ, 1971 तक हम लोग बढ़ गए, कितना परसेंट ग्रोथ हो जाएगा हमारा, इसमें 110 हो जाएगा, इसमें और 121 हो जाएंगे, समझ रहे हो। 10% ग्रोथ अगर इसमें दिखाया जाए, 100 वाले में 10% की ग्रोथ होगी तो कितने हो गए टोटल, 110 हो गए। 110 वाले में 10% की ग्रोथ दिखाओ तो कितने हो गए, 121। और ये कौन से ईयर में था, 1951, ये था हमारा 1961 और ये था 1971। अब आते हैं हम लोग क्या बोल रहे हैं दोस्तों, अब जो हमारी ग्रोथ रेट है वो सिर्फ 5% बढ़ी, 5% बढ़ी, समझो पॉपुलेशन की ग्रोथ रेट हम लोग बोल रहे हैं वो 5% बढ़ी, तो इसका 5% कितना हो जाएगा, नियरली 6, तो 127। अब ध्यान से देखना, मैं नंबर्स को लिखता हूँ। पहले पॉपुलेशन कितनी थी, 100, देन कितनी 110, देन 121, देन 127। पॉपुलेशन की ग्रोथ रेट पहले कितनी थी, 10%, यहाँ पे कितनी थी हमारी 10%, यहाँ पे कितनी थी 5%। बच्चे यही नहीं समझ पाते। अब देखो मुझे बताओ, पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है, यस पॉपुलेशन इंक्रीज होती जा रही है, और ये क्या हमारी ग्रोथ की रे-, ग्रोथ की रेट है, ये सब क्या है, ग्रोथ की रेट है, दिख रहा है कौन से रेट से बढ़ रही है। अब मुझे बताओ पॉपुलेशन की ग्रोथ रेट आगे द आगे सालों में क्या हो रही है, डिक्रीज। और यहीं पे बच्चे दम खा जाते हैं और समझ नहीं पाते कि क्या हो रहा है। सो नो डाउट पॉपुलेशन की ग्रोथ क्या हो रही है, पॉपुलेशन की ग्रोथ इंक्रीज हो रही है, लेकिन पॉपुलेशन का ग्रोथ रेट कौन से रेट से हो रहा है, वो डिक्रीज हो रही है। आई बात समझ में? ये था मेन समझाना आप लोग को दोस्तों, बाकी तो सारी चीजें इजी हैं। पॉपुलेशन ग्रोथ रेट आप समझ पाओगे, पॉपुलेशन ग्रोथ हो रही है इंडिया की, ग्रोथ रेट क्या हो रही है, कम हो रही है, इसी बात को समझना था। आओ फिर से देख लेते हैं हम लोग, आओ कर लेते हैं। चलो अब देखो ये फिर से किसका है, ग्रोथ रेट इन Brazil, ठीक है। ग्रोथ का रेट देखो यहाँ पे पहले 0.5, फिर 1% से 1.5%, 2%, ये सब ग्रोथ ऐसे ही एक होता है ना एक्स एंड वाई एक्सिस पे। यहाँ पे ईयर है 1960, 70, 80, 1990 और 2000 में। तो देखो सबसे हाईएस्ट ग्रोथ रेट 3 की कौन से ईयर में थी, 1960 में। उसके बाद बोलेंगे ट्रेंड क्या है, हर एक, हर एक 10 साल में क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है ग्रोथ रेट, समझे।
ये बात समझ लीजिए, यही क्वेश्चन बना रहा हूँ आपका, और भी दे सकता हूँ, लाइव रहेंगे तो। ये देखो इंडिया का ग्रोथ रेट 1961 में 2, थोड़ा सा बढ़ा 1971 में, फिर देखो थोड़ा सा बैलेंस आउट हो गया, सेम रह गया, कुछ ज़्यादा फर्क नहीं आया। 2.25% था तो 2.25 के नज़दीक ही रहा थोड़ा सा। उसके बाद 91 में क्या हो गया, डिक्रीज। उसके बाद 2001 तक क्या हुआ, डिक्रीज। 2001 के बाद क्या हुआ, ड्रास्टिक चेंज, बहुत जल्दी से कम हो गया। लेकिन हमसे भी ज़्यादा ड्रास्टिकली कौन गिरा, ये देखो ग्राफ का कंपैरिजन करके पूछेगा वो, हमसे भी ज़्यादा तेजी से गिर रहा है भाई Brazil, उसका तो ग्रोथ रेट एकदम देख रहे हैं जीरो पे आके टच होने वाला है, थोड़ा सा ही नज़दीक में 0.5 तक आ गया है वो। देखो ग्रोथ रेट, देखो अभी ये समझेगा, rate of growth of population has reduced considerably in the Brazil. जो ग्रोथ का रेट है वो बहुत तेजी से गिरा है। However this is not the condition in India. From 2001 to 2011 India's population increased by 18.2 crore. तो इंडिया में क्या होता है, देखो उनका ग्रोथ रेट बता रहे, इसने लिखने वाले ने भी गलत लिखा, इसने ग्रोथ रेट बोला Brazil का और इंडिया का सिर्फ population growth बोल दिया। लेकिन हमारा भी तो आप देखोगे population growth rate तो कम ही हुआ था, नो डाउट पॉपुलेशन बढ़ा था। India's population growth rate was higher till 1970, बहुत ज्यादा था। Then this rate stabilize, stable हो गया था ना, सीधा लाइन आया था, ऐसा मैं बताया कि देखो 2.25 तक ही। The rate of population growth is now declining, कम हो रहा है, but population is still growing. अब बताओ बच्चों, प्लीज बताना, ये लाइन अगर ये जो मैंने डायग्राम पीछे बनाया हुआ है इससे नहीं समझ में आएगा, इसी से समझ में आएगा कि पॉपुलेशन। अब आप लोग जाके छाती ठोक के बोल सकते हो कि हम लोग billioneducation के स्टूडेंट हैं, सब जानते हैं, इससे डीप में भी बताएंगे। It is observe that in Brazil rate of growth is declining and Brazil's population may not increase in the next 2 decades. देखो पॉपुलेशन का ग्रोथ रेट अगर जीरो हो जाएगा तो इसका मतलब क्या, आप लोग बोलेंगे सर ये पॉपुलेशन घटेगी, नहीं ना बाबा, समझो 100 थे, 100 में 0% से ग्रोथ कितना हो जाएगा, 100 ही रहेगा ना। फिर से 0% से ग्रोथ करो कितना रहेगा, 100 ही रहेगा ना। तो वही बोल रहे हैं, 2 डेकेड तक चेंज नहीं होने वाला बच्चों, समझे क्या। चलो आगे बढ़ते हैं। Life expectency, कितने सालों तक जी रहे हैं बंदे बंदी, देखो life expectency. अब देखो इसका मीनिंग पहले देख लो, बच्चे अपने में ही क्वेश्चन करते रहते हैं लेकिन काम की चीज बोल के जाते हैं। बच्चे पढ़ाकू लग रहे हैं, लगता है टॉपर है Maharashtra बोर्ड के ये लोग। This means the, देखो life expectency का मतलब क्या होता है, this means the average number of year a person born in a country is expected to live. मतलब जो बंदा पैदा हो गया कितने सालों तक लिव करेगा एक कंट्री के अंदर। इंडिया की देखो भाई, फिर से हमारा प्यारा भारत कहाँ पे है, यहाँ पे।
सिक्सटीज़ में कितना था 41, देखो बढ़ता है 48, ये ग्राफ ज़्यादा आता है 54, 58, देखो हर साल बढ़ रहा है। अब इसमें क्या पूछते हैं कितने के डिफरेंस से बढ़ रहा है, यहाँ पे देखो 7, यहाँ पे देखो कितना 6, यहाँ पे हमारा कितना हो गया 4, यहाँ पे देखो, यहाँ पे ध्यान से देखो, यहाँ पे हमारा हो गया 5, देन 4, देन 1। तो यही ट्रेंड पूछता है कि क्या हो रहा है, वो बोलता है स्टेडिली डिक्रीज हुआ है एकदम, देखो मतलब जो ग्रोथ है वो स्टेडिली हुआ ना, पहले 7 से बढ़ रहे थे, फिर 6 से, फिर देखो धीरे धीरे कम, लेकिन बीच में एक ये आ गया ना 4, ये मजा नहीं दिया, इसने ट्रेंड को तोड़ दिया। ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, बाकी और क्या है रखा क्या है जिंदगी में, धुआं धुआं है सब। Brazil की देखो, अगर नाइनटीन सिक्सटीज में इंडिया हम लोग कहाँ थे भाई, 41, हम लोग कुछ 41 पे थे ना दोस्तों, वहीं पे ये Brazil कितना था सेम ईयर में, ऐसे भी कंपेयर करते हैं दोनों ग्राफ में, ये था 54। अब इनका भी डिफरेंस पता कर लेना, अगर पूछा है तो, नहीं तो फुकट का मत निकालना। 73, 75, तो ये दोनों का एक क्या कॉमन चीज दिख रहा है, ये दोनों के दोनों में life expectency इंक्रीज हो रही है, मतलब जो पैदा हुआ है वो ज़्यादा दिनों तक जी रहा है, जी रहा है वो, नो डाउट जिएगा भी। चलो अब आगे चलते हैं दोस्तों, लेखक क्या कहना चाहते हैं देखते हैं। Increase in life, life expectancy is indicator of development of the society. मतलब क्या हो रहा है डेवलपमेंट, मतलब क्या हो रहा है, लोग एजुकेट हो रहे हैं तो अपने हेल्थ का ध्यान रखना है, हेल्थ फैसिलिटी बढ़ रही है, हॉस्पिटल्स आ चुके हैं, ये सब सारी चीज़ें, गवर्नमेंट का इंफ्रास्ट्रक्चर, गवर्नमेंट हॉस्पिटल इंप्रूव हो गया, पॉल्यूशन कम हो गया रहेगा, इन्वायरमेंट अच्छा हो गया रहेगा, रोड रास्ते, तो ये डेवलपमेंट की एक निशानी है कि आपका ना life expectency बढ़ते ही जाता है और स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ भी बढ़ती है, अच्छा खाना खाते हो आप। इंप्रूवमेंट इन हेल्थ फैसिलिटी, देखो क्या क्या रीजंस होते हैं, progress in medical field, access to nutritious food, यही सब मैं बता रहा था, leads to increase in average life expectancy. In most of developing country life expectancy still less, किसके कंपेयर में डेवलप्ड में, वो लोग का 90 90 ईयर्स तक है। अब आप हमारा देखिए कहाँ हम लोग पहुँचे हैं, 78 के नज़दीक पहुँचे हम लोग, तो हम लोग कम है, अभी भी कम है वो लोग से, किससे, डेवलप्ड वाले से। But with the socio economic development it is increasing. Socio मतलब सोसाइटी का जो ताना बाना है उनके बीच में लव बढ़ेगा और एक इकोनॉमी भी बढ़ेगी, तो क्या होगा, हर एक चीज़ अच्छा होगा, life expectency आप लोग की अच्छी हो जाएगी। अब आप लोग बोलोगे सर ऐसा कुछ नहीं, life expectency तो पहले 100 साल थे, तो देखो दोस्तों ये भी मेरे बच्चों के डाउट पूछते थे, पहले क्या थे, 100 पैदा हुए, उनमें से क्या होते थे, बहुत सारे डायरिया, निमोनिया और ऐसे ही कुछ ना कुछ इंजरी से डेथ हो जाती थी, कोई ना कोई वायरस से भी डेथ हो जाती थी। 100 में से कितने जिंदा रह पाते थे, 20, 20 में से कुछ आगे चल के फिर जवानी में कुछ रोग आता था 10, 10 में से जो बंदा देखो जो डायरिया की मार झेल गया, निमोनिया की मार झेल गया, जो आ, बोलते हैं ना इंजरी से बच गया, जो वायरस से भी बच गया, तो उसकी बॉडी कितनी इम्यून होगी।
तो वो लोग क्या होते थे, वही लोग सौ साल तक जीते थे, समझे। अभी क्या होता है, सौ लोग पैदा है ना, इसमें से नब्बे के नब्बे जिंदा रहते हैं, कुछ लोग थोड़े पहले थोड़े बाद में, यही फर्क है। प्लीज़ ये कोई नहीं बताएगा, प्लीज़ लाइक ठोको जल्दी से। अब आते हैं literacy rate, कितने लोग पढ़े लिखे हैं। Brazil का देखो 1961 से फिर से वही, यहाँ पे literacy रेट का रेशियो लिखा है, आप भी ऐसे ही ड्रॉ करिएगा, 74.6, 80 है तो बढ़ने ही वाला ना, ऐसे थोड़ी होगा अचानक से दोस्तों अनपढ़ बढ़ जाएंगे कंट्री में, ऐसा होता नहीं है, हो सकता है, लेकिन क्या उन्होंने पढ़ाई लिखाई छोड़ दें सब लोग। सेम इंडिया के साथ, लेकिन इंडिया का कितना था 1961 में, 40.8, कितना लो थे हम लोग। हमने अब पूछेगा वो कि सबसे ज़्यादा सफ़र किसने तय किया, देखो 2016 में इंडिया 72.2 और यहाँ पे 40.8 है, ये माइनस करोगे 12 में से 8 गया तो कितना होता है हमारा 4, ये 1 एंड 3, 31.4% का ग्रोथ दिखा है इंडिया ने। अब वहीं पे आ जाते हैं Brazil का, जी हाँ जी हाँ, आपको अभी प्रैक्टिस भी करा रहा हूँ मैं। यहाँ पे मैक्सिमम कितना है, 92.92.6 और मिनिमम कितना है 74.6 था, 6 में से 6 गया 0, 12 में से 4 गया 8 एंड 8 में से गया 18% का मियर ग्रोथ दिखा है उसने, जस्ट 18% ग्रोथ दिखा। और सबसे ज़्यादा ग्रोथ किसने दिखाया, इंडिया ने दिखा। बस यही सब समझना है, बाकी क्या है, जिंदगी है, धुआं धुआं है। ओके दैट्स इट दोस्तों, ये हमारा सिलेबस ख़त्म होता है, ये चैप्टर ख़त्म होता है अगर हम बोलना चाहें तो। अगर आप लोग को ये लेक्चर अच्छा लगा हो तो मेक श्योर करें कि वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आ जाता हूँ आपके सामने, धुमक धुमा धुम धा धा आ गया हूँ आपके सामने, देखिए। ठीक है दोस्तों, तो मेक श्योर करें आप वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, इसे अपने दोस्तों में ज़्यादा फैलाएं, अपना प्यार बरसाते रहें। That's it for the day, thank you all of you. मिलते हैं next lecture, till then bye bye, have a great and nice day. Sayonara, लेकिन वादे के साथ जरूर मिलेंगे दोबारा दोस्तों, जरूर मिलेंगे, बाय।